अगज बीहार के लाला कैसे ओश सो यार पूड़े यार टॉकिंग अबाउट सेंटरल उनिवर्सिटी ओप्षाउथ व्यार आपने नाव सो सुनाई होगा सेंटरल उनिवर्सिटी ओफ व्यार का बहुत ही रेपोटेटेटेंड को लेज ए इसके अदर सबसे ज्यादा requirement कि अगर पर बात करें सबसे पहले कोन बच्चे पर प्रप्रय करते हैं सबसे ज्यादा बहुत ज्यादा जो बच्चे जाना चाहते हैं जिसकी दिमांड है यार वह बहुत सारे बच्चे जाते हैं कि लिए लेड वन जाते हैं क्या वकीफ बन जाते वाकील इसका रिगाठ़ वह कि अधर है यह सच भी है कि इंडिया के अंदर बहुत ही कम कोलेजिज है और अगर बात करें यह जैसे यह बहुत ही कम युनिवसिटियां है और अगर कोई प्राइगेट कोलेजिज है तो उनकी फीस बहुत ही ज्यादा लाखों में है तो बहुत सारे बच्चे ट्राइग करते हैं कि हमको ऐसे कोलेजिजों में इडिमिशन मिल जाए जाकि फीस भी कम हो और इन्वारिमेंट और उनिवर्सिटी भी अच्छा हो तो मजा जाएगा तो यह इसकी वज़ए से जो कंपिडिशन भी बहुत ही ज्यादा बढ़ रहा है सेंट्रल उनिवर्सिटी और साउथ बिहार जो कि साउथ के गया दिस्टिक के अंदर सिच्वेटेड है अब फस्ट अपॉल बहुत सारे बच्चों की क्वारी का सोलीशन करता हूं वह है अप्लिकेशन को कब आने वाला मिया और एडिमिशन का क्या प्रोसेस हम मतलब होता है सेंट्रल यंवर्सिटी टेश्ट्रांस टेश्ट एसके अंतर को मन का क्या मतलब था कि बहुत सारी उनिवर्सिटीयों का एक साथ एंट्रेश्ट मतलब हो रहा है इंप कि अलग हो रहा है इनका अलग-ложक पॉसिबल नहीं है क्योंकि आगर 40 g região है और बच्चे 40 उनिवर्सिटिव का अगर अप्लिकेशन फोर्म फिल करेंगे, एक अप्लिकेशन फोर्म की मिनिमम अगर फीस एक जार उपए है, वहाँ पार जाने का कोस्ट एक जार लग रहा है, तो दो जार उपए हो गए, 40 बच्चे अगर 40 इसमें अप्लाई कर दिये, तो इसे भी न्यूज मीडिया पर कुछ भी विश्वास ना करें, विकोज आपकी जानकारी के लिए बता दू कि यह मारे देश की जो मीडिया है, वो एक चबरी मीडिया है, और उनकी जो रेंकिंग है, पूरे वल्डवाइल 166 नंबर की मीडिया है, वो उनको तो आप विश्वास नेका टाइम दिया जाएगा, शेकिंड वी को मै के अंदर आपका जो एक्जामिनिशिन होने वाला है, सेंटरल उनिवर सिटी कॉमें इंटरंस टेस्ट या पिस सेंटरल उनिवरसिटी एंटरंस टेस्ट जो भी होगा, ओके दैन जो है, आपको जो रिजल्स दो किसे पड़े क्या नहीं पड़े क्या पड़े सर इसके रिगार्डिंग हमने जुह दो नए प्लान लोज कि है गो नॉर्मन प्लान है एक धस्ट प्राइं प्लान है तो प्लान के बाइब और में मैंने और भी बहुत सारी वीडियोस में बताया है आपने सुना होगा ओके इसके अंतर अगर हम एडिमिशन के लिए पूरी 100% जित जान लगा देते हैं करवाने के लिए तुम्हें रगट देंगे एकदम पड़ा-पड़ा के इतना पड़ाएंगे इतना पड़ाएंगे दिमाग में खोट-गोट के डाल देगी हमारी टीम तुमारे लिए स्टी मैथेमेटिक्स और अधर अधर जो भी कोर्स होते हैं तुमारे सो आइटिंक जो है अमारी टीम पूरी ट्राइगी कि तुमारा अंडर्ड और परसेंट एडिमिशन हो जाएं लास्ट तक काउंसिलिंग तक और आपको जो भी बेस्ट आपके लिए अफ्लिकेश के साथ विल्ट जीरो काउंसिलिंग वीज और आपका जो सेंट्रल उनिवर्सिटी का फिसा वो रिफंड कर दिया जाएगा फर ही इंडिया के टॉप गोर्रिमेंट को लिजों के अंदर जो आपका इडिमिशन करने का ट्राइं किया जाएगा जिसके अंदर जो सामिल इंडिया के टोप रेपुटेड़ जो गवर्मेंट को लेज अवेलेबल है यार प्राइवेट से हमारा कोई नाता नहीं है और गवर्मेंट वालों से हमारा कोई क्रेक्शन है ठीक हम हमारे दम पर आई में वालब जो भी आपकी माक्स होते हैं या पर काउंसिलिंग वेसिस पर सारा का सारा प्रोसेस करते हैं छाइन कोई ब्लेक मली या धूंद ली जैसा हमें कोई प्रोसेस नहीं है और हम पूरा-कक पूरा नहीं करने जो भी अप्लिकेशन फॉर्मेट के तुरू होता वैसी कराते हैं ठीक है ऐसे कोई राष्टपती फरदान मंत्री से कोई पहुंच बगरा वो सारा का सारा कुछ सिस्टम नहीं है ठीक है तो आप बेल्कुल ऐसा ना सोचे कि भाईया को मैं एक लाग दे के करवा लेता हूं सो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है ओके सो यार खूब पढ़ाई करिए पढ़ते रही है और जस्ट एक ही ऐसा मुकाम है पढ़ाई का जांसे आप सब कुछ सब जगह पहुंच सकते हो अगर बात करें इंडिया कि अगर आपको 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 खड़कपुर में यहन में भी आपको उसी आपके पेसिस में ऑपको सांट इस प्रकार से आपको तो इसलिए इतना व्हू कूश हौते है है कि हैस्टेग याइटी आई आई-ई इइटि डिवारे जो भड़ी रखी है यह वह इसलिए भड़ी रखी है ग्लाइन फुज पर इसके कीसी किसी के बास कितना ही बडा स क्यों नहीं जा यहां दो nest वहाँ पर चलता है तो सिर्फ और सिर्फ यह कलम यह पेन जब तक यह पेन चलेगा तब तक आप सबसे सक्सेस की ओर दोड़ रहे हो तो यार इसको पड़ाई को जो है आप कभी भी सेकिंड प्रियोर्योटी के अंदर ना लो चाहिए आप गेम खेल रहे हो चाहिए आप कुछ के लाइप में इसकी जो वेल्यू है वो कभी घट नहीं सकती और इसकी बराबरी जो है कुछ भी चीज बनी नहीं है वह कर सके ओके गाइस थैंक्यू थैंक्यू शौमाच खूब पढ़ते रहे हैं चोटों को प्यार देजिए बड़ों का समान कीजिए थन्यवाद झाल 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 झाल